लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें तुम चले जाओगी हांसे अगर तुम दोनों की महप्राइब करें अगर तुम दोनों की महप्र पवित्र गंगा हैं तो ये दोनों उस गंगा के दो किनारे हैं हमारी आखरी उम्मीद है इसका खयार रखेगा तच वित्वरें वर्गोदे मोज्टी मैं दियो डूदा प्रचोदा आँ हेमाचल की पहाडियों में गूमने वाले इस पूर्छे पैदाईशी फقीर का नाम है मन्धारी अपने पुराने दो अजीम दोस्तों के खो जाने का गम दिल में दबाए भटकता फिरता है ये चित्रका मन्धारी जिसने सनातनपुर और उसके बड़े बड़े सौदागरों के इतिहास को अपनी आँखों से देखा है जिमली का बूटा बेरी का पे जिमली का बूटा बेरी का पे इन ली खत की मीले बे इस जंगल में हम दोशे चल घर जलते हो गई थे चल घर जलते हो गई थे एक किसान का बेटा था और एक राजा का लेकिन बच्पन तो इश्वर का रूप होता है वो क्या समझे राजा और रंग की भेदभाव को एक बार बीरू की गाड़ी को धका देते राजू के पाओं की अट्डी तूट गई तो वैट जी ने राजू को पंदरा दिन स्कूल जाने से मना किया बीरू ने भी भागवान के सामने प्रण लिया कि जब तक राजू की टांग ठीख नहीं होगी वो भी एक टांग पर चलेगा ऐसी थी दोस्ती राजू बीरू की मेरे यार गाओं के कुंडे बली राम ने जब राजू की बहन पर नज़र डाली तो बीरू से रहा नहीं गया मेरे बली राम तेरी ये मजाल के तुने हमारे दोस्त पर हाथ उठाया रामिक कुछे राजू बली राम तेरी तो हम कर्दन तोड़ देंगे राजू छोड़ दे से यह किता हूँ छोड़ दे सुभाई किरें क्ड़ यार ये दुनिया दोल है क्यों हर एक चीज़ का मौल है क्यों ये सब है रा पेरी प्यार में कोई हेर ना पिर इमली का पूटा बेरी का बेर इमली ख़टी मीठे बेर इस जंगल में हम तो शेष चलगा चलगी हो गई थे चलगा चलगी हो गई थे राजेश्वर की बहन पाली कांता बेर सिंग से मन ही मन प्यार करने लगी थी जब ये राज राजेश्वर की पत्नी ने समझ लिया तो राजेश्वर दूसे दिन ही पीरू की बड़ी बहन से पीरू और पाली कांता की शादी की बात बाड़ी और अपना धाकुरगर दे रहे हैं चुनिया बाबू अगर साई धर्ती पर हमारा राज होता तो वो भी अम बीरू का पता किया वो कहां है जी हां मुझे कहकर गए हैं रामदर शास्त्री की बेटी की शादी पर दुर्गापूर गए हैं शादी पर हां शादी पर नहीं सेर्जी नहीं ब्राद मत वापस ले जाओ मैं देज की पाई पाई चुका दूँगा लेकिन मैं आज मद्बूर हूँ पाराद वापस चाहेगी चलो बड़े नहीं मालिक नहीं एक पार मंदब से दूला चला गया तुभी कौन कर गए इससे ब्याद हो रामदर जी हो है जरूरत न ऐसे कमीन लोगों की मिनत थमाजत करने की हमारी लड़की हमारे गाओं का मान होगे है मान इत्ता मान रखके है तो कर लेना शादी इस तर अधिर बात कर दी ओ कुछ नहीं होना मैं जो कह रही हूँ तो फिर कौन करेगा इससे ब्याद अरे इससे का पूछे है जिसे खुद तो है बेपार रसाइकर दमिन मिली है आली थाकुर जी इसने देहर खालियो थाकुर जी अब अपनी बहन के लिए सुहाग का जोड़ा नहीं का पन मंगवाई थाकुर जी का पन आपके दोस्ते खूब दोस्ते नहीं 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 राजु मुछ से पूछ तो सही या तो कि यह क्या हुआ कि तुम से क्या पूछें यह पूछें कि तुम यहां आने से पहले मर क्यों नहीं गए यह पूछें कि तुमने बरसव की दोस्ती को देखते-देखते जिन्दा क्यों गाड़ दिया क्या यह पूछें कि तुम हमारी पहन की लाज को अपनी बीवी के दुपटे से ढखने आयो राजू मर गया राजू, खत्म हो गया वीरू ए तगाबाज दोस्त, क्यों और अग लगाए हैं यहाँ ले जाइस मनूस सकर्ण तुम यहाँ से चले जाओ, इससे पहले के अवारे हाथ खून से रंगे जाएं, तुम चले जाओ यहाँ से तरह ठीक ही क्या यहाँ, फिर आजू, मर गया और बीरू खत्म हो गया वहाँ, वहाँ से मलेघ झालस्म यहाँ, झालस्व राजो, राजेश्वर सहनातनपूर छोड़कर विदेश चला गया दोस्ती का सूरज हमेशा के लिए डूब गया अच्छे साल गुजर गये उधर राजेश्वर विदेश में अपना कारोबार बढ़ा रहा था और इधर उसके दो बेटे अपना पाली नगर बना लेने की कसम खा जुके थे ये गजंदर और देवन का वादा है मामा कि सनातनपुर के हर खेत पर हमारे काखानों का राज होगा उनका हर किसान हमारा गुलाम होगा भीरू यानि बीर सिंग आज गाउं का मुख्या बन चुका था उसके भी दो जवान बेटे थे जो फलों और सबजियों के सौदागर बन चुके थे का जुका थे जो जब बेटे बन का वार खाज़ नंका डहर बोड़का रहना उनका हो जो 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 चाज़ में कहते हैं जिवन संगिनी से ठीका लगाने का इस अच्छा तरीका हो ही नहीं सकता आपकी नहीनी बाते और नहीने तरीके कभी सुनाएं कोई बाप अपने बेटे को सीटी बजाना सिखा रहा हूँ बाप नमारी सीटरी बेटा सीरंदार वह अभी वह अभी क्या देखा वहां तेरा भाई क्या कर रहा है गगन क्या कर रहा हूँ बंदूक में गोलियां भर रहा है खबर बिल्कुल सच्छी है गगन वहिया जुनिया की साजी सिर्फ हमारे किसानों कोई खतम करने की नहीं बलकि राजेश्वार और दादाबीर को भी खतम कर देने की है अब देखना बड़ी राम यारी दोन्यों की सम्मादी वहीं बढ़ेगी एब समझेया तू राज नीती बड़ी गाड कुट्टे का दिमाग पाया तन्य बड़ी राम बली राम ने ठीक कहा चुनिया बाबू लेकिन कुट्टे भी तो अपने मालिक से वफादार होते हैं तुम समझती हो तुमारी राजनीती कम्याब होगी? नहीं एक दिन तुम सनातनपूर के राजा बनोगे? नहीं इंतजार करो चुनिया अपने विनाश का, अपने बर्बादी का महा काया, सुर्यकोरडी, सांप्रभा, निर्वे कंद, कुर्मतेवा, सालवकाया, सुर्वद्धा, सुर्वद्धाव, निर्वे सुर्वे खारी, दातन चुनिया, प्रसंपा Ef GCope. स्वेरि देव हैं सेर्य हो making सेर्य हो सेर्य हो सबस्क्राइ parl również सबस्क्राइ बाह वा करतुल सेर्य हो सेर्य हो सेर्य हो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आई कर दो विद्वा बन गई, लेकिन अब बिनमची की मा नहीं बन सकती, मेरे वासु को बन भेज़े, अरी बावले उसका यहां रहना ठीक नहीं, अमरे वासु को सनातनपुर में जान का खत्रा है आचारे जी, इसलिए बाबा की यह इच्छा है कि इसे आप अपने शरण में बढ़ा करें, और शर्ष्ट विद्या दें, लेकिन आचारे जी, इस हिंसा का कोई अंतो होगा, मंधारी, अगर प्रेम का अंत हिंसा करती है, तो हिंसा का विनाज भी सिर्फ प्रेम ही कर सकता है, बाकी तो काल चक्रा है, जो होगा, जो होगा, जी, कलेक्टर साथ, हम पाली नगर लोट आए हैं, विशाहिल की मौट के बारे में महाजरात आप से मिलेंगे, जरूर, आप म कांप मत्र काम हो गया है, जड़े यंत्र, ऐसा शड़े यंत्र रचा आपके जिगरी दोस्त पीर सिंग ने, के हम कुछ करी ने सके, और आपको चौदा साल की कैदो भई, 14 साल तो क्या, ठाकुर राजेश्वर सिंग 114 साल की कैद के बाद भी लोटेगा और फिर बीर सिंग को अपनी आखों के सामने मिठते हुए देखेगा हुए खरूरा लाजेश्ट ुछ्ग भी, रहा हुए राजेश्ट और भी वुए बाजेश्ट आखो इस राजेश्ट आखो वुए वुए राजेश्ट पहाड़ी इलाके पर देरा जमाए पहुची अफसरों ने दिन रात हो रहे इस खून खराबे को रोखने कर जम्मा लिया सनातनपूर और पाली नगर के बीच बहर ही व्यास नदी को इन दो गाओं की सीमा बना दिया लिया और दोनों ने अपने अपने संग्रक्षक तैनात कर दिये कई साल और बीच गए उधर राजेश्वर जेल की सलाखों में चल रहा था और इधर दादाबीर उसने अपने किसानों के हाथों में बंदू के धमा तो दी पर दोस्त की दोस्ती को भूलना सका था हुँँँँँँँख नशे में दूबेन पूंटी पती मर्दों के तुनिया में अपने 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 संग्रुई का कोई श्थान ना था ठाकूर हवेली से ये मधूर स्वर्थ समझते देर ना लगी ये गज्जा की बेती राजेश्वर की पोती राधा है जो दिल्ली कॉलेज से पढ़कर यहां पहली बार छुटियां काटने आई है बेती तुम् गज्जा बाबू की बेती हो ना जी हां और आप आप यहां की मंधरिका का है ना राधा तुम फिर अपने कमरे से बहार आई जाओ अपने कमरे में और खबरदार जो अपने कमरे से कदम बहार रखा तो कम आजया मॉंटी उदास हो तुम और हम मिलकर डांस करेंगे कम आउन नो थैंक्स सुईट सुईट हाट डैड़ी आई लव हर आई लव हर तेरी शादी भी करवा देंगे बिटा पहले मेरी शादी तो हो जाए पापा आपकी शादी ए और तेरी तीसरी मा क्या थार्ड मम् मेरा नाम कम मे और मेरा रम्मी मैं या मी बढ़ें इसकी देज में आई है अ चूनिया यू आ भेरी नाथी अंगरे जी बोले या राथा अरे क्या हुआ मेरी प्यारी बेना को मैं दिली वापस जाओंगी मुझे नहीं रहना यहां पर अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे क्यों जीसे देखो वो डाते ही रहता है जारी किसमे बदल गए मां के माने के बाद बाद होते नÖ तब सबको पता चलता हां अरे-पगली में भी तुम हर साल यहाता रहता हूं चुट्टियों मैं यहां किसी को किसी से प्यार नहीं महल है दौलत है बस दम घुटता है यहां पर अरे मैं सुवे सुवे घुरसवारी करने जाता हूं सुवी चलना मेरे साथ अरे अमला अपने घर से किसन जी की मूर्टी लाई है ना लाए हूं लेकिन क्या बात है इस साथ जनमाश्टमी की तैयारियां बड़ी जोरो शोरो से हो रही है क्यों न हो 14 साल के बाद इनका लाडला भतिजा वासुदेव जो आ रहा है कलियां हाँ हमारे सनातनपूर का रज कुमार आ रहा है ओ गगन कमाल है या तुम लोग अभी तक यहीं लगे पड़े हो भई तैयारी करो उदर लाड़ी पर बद जाना है वासुदेव को कर लेके आना है या या तो क्यों नहीं पड़ेगी या उसका बेटा जो आ रहा है जुआ वेटा गुण है और सुर्वेर, बिलकुल मेरी तरह, खारी तरह? आँ बिलकुल मेरी तरह आँपी जनरस नास भिलासी, कौर अव क्रालिंग कन सभिनासी, इम कर भाज प्रिसान प्रकासी, सर्व भूत याव वया की, बोलो जय नईया की कि अ क्या भी जड़ में गीताब आट्वेर, और सुदुर्पा मेरी तरह, युझ लूत एघनासिंगाइएएएएएएएएएश तटटट बंसी बाले को बुल के राजा मेरी यक्या तरस गई अब तो आजा तटटट बंसी बाले को बुल के राजा मेरी यक्या तरस गई अब तो आजा आजा, आजा नटखट बनसी बाले को बुल के दाजा मेरी अखिया करस गई अब तो आजा नटखट बनसी बाले को बुल के राजा मेरी अखिया करस गई अब तो आजा नटखट बनसी बाले को बुल के राजा आजाओ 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 जमना के पठ पर जब नट खट बंसी वालेगी बंसी बाजेगी आजा नाचेगी बंसी बाजेगी राथा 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 नाचेगी राथा नाचेगी कर दो जुछ से तुछ से याग। जए थी आँ सब्सक्राद्व रादा आजा, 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 आजी जा नक्षक बन्सी वाले जोटी के जाजा मेधी अख्या तर्ट गई अब तो आजा आजा, आजी जा आजा, आजी जा आजा, आजी जाजा, आजी जाजा ताप की बैटी नेदी में चेलेगे, सर क्या गहा? हो देखो fire, I said fire fire गुप टाई खुप तुप टाई का ले खुप टुप टुप घुप टाई हुआ हुआ है जुआ है अवद अजय कि वासु कहा है मालूं नहीं वो सब लोग वासु को ही डुनने गए दादावीर चाहिए आपका पाले लगार आगया घर जाईए सुनिये दुश्मनों की नगरी में आना ठीक नहीं में साब क्यों आप समझ गई ना क्यों फिर आईएगा यहाँ जी हाँ जी नहीं सुनिये फिर आईएगा तो सिर्फ इस सीमा तक आईएगा वैसे वासुदेव नाम है मेरा दुश्मनों का लड़का हूँ बासुद०००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००००० मा मा इतने शोर में तुनी मेरी आवाज सुन ली बिटा मा की आवाज तो पातार में रहकर भी सुनाई देती है मा और फिर इतने बरस मैं आपकी आवाज और बाबा की सीटी ही तो सुन रहा था जुक जुक जी हो मेरे बच्चे मैं छुपके आई हूँ तुझसे मिलने क्यों? वासो! अभी मुना किया था न तुमें कहा गयता तु? तु घर पर नहीं सुरक्षा दल में जाकर रहेगा चल अज के बाद तुम इन्हीं लोगों के बीच पे रहोगे समझें? दादू? नहीं मेरे लाव यह यह सब क्या है दादू? तेरी चाचा ने ठीक ही कहा है वासु आज कल दुश्मों का भारियत तै चार औरा समातन के पर अरशी खातर मेरे वासु देव कहना आज के बाद वोई किश्णों का भूपुली नै जो महाभारत के रानशेतर में था अरणना जब तक के दुश्मन कुठी ने न टेकते आप की आग्या होगी और वासु का सर कटेगा दादू? दुश्मों का सर कटेगा तेरा क्यों कटेगा बेटी? दुश्मों का सर कटेगा वो लोग हमारे दुश्मन है खबरदार दुश्मन के तरव एक भी कदम बढ़ातो तुम दोनों की तांगे तोड़ दूना समझे वो कौन था जो तुमें गेट तक छोड़ने आया? मालम नहीं पापा आज हम वासुक दुश्मनों का वो गड़ दिखाएंगे जिसे हमें एक दिन नश्ट करना है थाकुरगड? हाँ वो थाकुरगड जहां सादे होते हैं हमारे जिंदग्यों के देशों के साथ लेकिन हम वहाँ जाएंगे कैसे? फौजीयों के फेस में कर दो है कर दो कर दो दो की वहाँ की वहाँ बासो करा है ते तो क्ताने ने पासो आसो सुनो यहां अंधेरा क्यों है गाउं के बिजली चले गई है बैटी समल के जाना कम्मे में गाउं में दुश्वन गुशायें दीवान ने तेरे नाम के धड़े है दिल ठाम के दीवान ने तेरे नाम के धड़े है दिल ठाम के के हम तेरे प्यार में के हम तेरे प्यार में रहे ना किसी काम के धड़े है दिल ठाम के दीवान ने तेरे नाम के धड़े है दिल ठाम के धड़े है दिल ठाम के जादा कमरे में कोई आया तो नहीं नहीं कोई नहीं आया यहाँ तूम जाओ ढूंडो खनकती है पास ही तहीं पे तेरी चूड़िया मगर बड़ी दूरिया बड़ी मजबूरिया मिटा दे लगके गले गिले ये सुबा शाम। दिवाने तेरे नाम ते है घड़े है दिल खाम। सुनिये, फेर आईगा, तो सर्फ इस सी मतकाईगा क्यों? राधा नाम है मेरा, दुश्मनों की लड़की हूँ सुनिये अरे बाबा आज तो वासुने कमाल कर गया दुश्मनों की किले में अकेला हुसा, उन्से लड़ा, उन्हें मारा, खुद गोली खाई, गोली खुद निकाली और वापस आ गया अरे आखिर पोता किसका है कि अरे जिकाली खुबस बादे हुआ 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 तोस्त बशमन? तोस्त आप शेहरी लोग इसे गुड़ लग गुड़ लग कहते हैं जी हाँ, यानि कि कोई शुप शुप बात होने वाली है आपके साथ अच्छा जी गुड़ लग आपके सिपाही कौन था वो, वो वाज़ी मी, मैं तुमारी हिफाज़द प्रोटेक्शन अपने हिफाज़द मैं खुद कर सकती हूँ, मिस्टर स्टेइ हो जी हाँ, हर मैजेस्टी, राधा सेंग, ठाकुर वाजी वाँ, चार फुटकी लड़की और चार मी लंबा नाम जी हाँ, हाँ, हाई क्लास इंग्लिश में नाम इसी तरह से लिखा जाता है हमारी अंग्रेजी जरा आप से बढ़कर है यानि? अच्छा बताईए, इसका मतलब क्या है? टी? जी हाँ, सिर्फ टी टी, टी for ticket मैंने कहा सिर्फ टी सिर्फ टी, मतलब? टी का मतलब चाय चाय? जी हाँ, चाय, टी, चाय चाय अच्छा आप बताईए, इसका मतलब क्या है? सी, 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 कैट जी नहीं, सी का मतलब देखो देखना, सी हाँ, एक लास इंग्लिश है, जी शाक टट, शाक अच्छा ये बताओ ये तीन अक्षर मिल जाएं, तो क्या बनता है? I, L, U इलू इलू का मतलब? इलू का कोई मतलब नहीं होता होता है, है नहीं होता है है, है, है सोचो रादा कुनल आ गया है? मैं चलती हूँ सोचिएगा सारी राब बैट का सोचिएगा महिम साब के इलू का मतलब क्या? लेकिन एक ख्यूत तो देदो न इधर उधर का कुछ हिंट तो देदो हाँ जब बाग में कोई फूल खिला तो भगरी ने कहा इलू इलू परबत पे छाई काली घटा तो बोली हवा इलू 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 हाँ, जल्दी बताओ ने इसका मतलब मेरी किसी से शर्ट लगी है इलू इलू अरे पगली इलू का मतलब आई एल यू मतलब आई लव यू आई एलू इलू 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 क्या है इलू इलू ये इलू-पिलू क्या है ये इलू-पिलू जब आगम कोई पूल दिला तो खवरी ने कहा इलू-पिलू इलू-पिलू परबत पेछाई पाली गठा तो बोली हवा इलू-पिलू इलू-पिलू पिलू जब कोई अरचा लगता है बड़ा प्यारा प्यारा लगता है तो धीं करता है इलू-पिलू इलू-पिलू क्या है ये इलू-पिलू ऍलू का मतलब, I hell you, I hell you ऍलू का मतलब, I love you, I love you I love you, I love you I love you, I love you पीलू किलू किलू क्या है पेलू किलू किलू है में कहां पिलू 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 पर पत के छाल आल खटा ओ बोल हवा पिलू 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 जब काहिं अच्छा लगता है तड़ा प्यारा प्यारा लगता है तुझ करता है देलुर। का मतलम I tell you I tell you I love you I love you ीलुरुुरु। ये इलू इलू क्या है ये इलू इलू जब मिठे बोले कोई बोले मिसरी की मिठी डलियों से जब मस्त वहारों का मौसं गुजरे गाओं की गलियों से जब मिठी से आए खुश्बू तो धिल करता है बिलू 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 का मतलब I love you I love you I love you I love you बिलू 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 सावन के महीने में शाये सारे पागल हो जाते है जब मौर पपी हाँ हो यह सब मागों में शौर मचाते है आवादी आती है है सुआ बिल करता है बिलू किलू बिलू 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 I love you I love you Oh, I love you पिलू पिलू ये इलू इलू चाहे ये इलू पिलू कहते हैं लोग महाबत में ये दिल दिल से जुड़ जाता है ये तो ऐसा पंची है जो पिंजरा लेकर उड़ जाता है जब प्यार का चलता है जदू पिल करता है दिलू पिलू दिलू पिलू का मतलब आइल यू आइल यू आइल यू आइल पिलू आइल यू आइल यू आइल यू आइल आइल यू आइल यू आइल यू आइल यू आइल यू यारो इस जूटी दुनिया में जब कोई सजची बात कहे जब गोर भय पंची जागे और शिव मंदिर में शंक बजे जब मस्जित में हो अल्ला हू तो दिल करता है आइल यू आइल यू दिलूू दिलू दिलू राधा बड़े पापा आगे हैं 14 साल जेल में रहने के बाद आज पाली नगर के ठाकुर राजेश्वर सिंग अपनी हमेली वापस से ले आए राजेश्वर सिंग बड़े पापा बड़े पापा आृम आ भीक कॉर्च आज पापा पापा बड़े पापा बड़ी पापा कितना चूगे जो आप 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 आपे बेटे मुको कर रहे हैं तुम को हा ने बहुत? मुझे पता ही नहीं थी कि आप आप certainly बेटे हम कब आते हैं और कब जाते हैं यह तो तक्दीर बनाने वाले को भी मालूब नहीं मन्धारी आसमान में बिजली कड़के और धर्टी पर चमक नहों यह तो हो इनी सकता राजेश्वर गाउं का बच्चा बच्चा जान गया है कि ठाकूर राजेश्वर सिंग आ चुका है आओ मन्धारी आओ हर बरस से के एक दिन गिन गिन कर इंतिजार कर रहा था तुम्हारा मन्धारी काश के तुमने हमें आवाज दिलोती तो हम मौत की नीम से उठकर चले आते दुनिया जानती है कि जब राजेश्वर दोस्ती निवाता है तो अफसाने लिखे जाते हैं और जब दुश्मने करता है तो तारीख बन जाती है देखो एक छोटी सी भेट लाया हूँ तुम्हारे लिए जो शायद तुम्हें कुछ याद दिला सके इमली का बूटा भेरी का पेड़ बस अफैसला तुमारे हाद में राजेश्वर या तो इस तस्वीर को उठा कर चूम लो या हम अपना फैसला एक शर्ट पर सुनाएंगे मंधारी अगर तुम हमारा फैसला बी सिंग तक सही सही पहुंचा दोगे तो तुम्हारी शर्ट मेरा भादा पीर सिंग और हमारे बीच एक ही सॉला हो सकता है मौत का मौत कर तुम्हारी शर्ट मेरा भादा कौन से कुछ के गएते तुम उदर कौन तेरे मश्वरत दिया रहा उदर जान का तेरे को आचान की आखरी उमीद लेकर गया था मन्दारियों के पास इन सोचके कि चौदार साल में उख का माता थोड़ा तो ठंड़ा हुआ होगा चौदार साल चौदा साल मुले अरे एक सो चौदा साल भी अगर मुझा जाया ना तो का माता थंड़ा हुआ होगा नहीं कोई जानवर का जानवर रहेगा वो माल के बीच में लक्रिगी चौक्ते में बनी तस्वीर के ऊपर तल्वार चलाया वो अरे ते तो के करना था ओ रजेसर अगर तेरे इत्ती गर्मी है ना तो घर के बाहर निकल मजान में आ सो हमने ख़़ा मिलेगा तेरे दादा बीर फिर तेरे जिग्रा होए तो तू चलात अलवा शेक खसम दादा बीर अगर एक उंगली उठा दे नामंधारी एक उंगली उठा दे दादा बीर तो सनातनपुर का एक एक जर्रा भारूत बन के गिरेगा पाली नगर के उपर अरे हीच से हीच बच्चाए जी सबाज होके रह जाएगा दादा बीर चोट दादा बीर दादा बीर ना कजा दी मेरी करने वहाँ जाके अब दिखला ना तो जमीन पे पैर तो टिखना ही नहीं उसका हो तो बस असमान पे खुम तब ही रेगा अगाश के अंदर सर एंजिन में कुछ खराबी है तो पाली नगर वापस लेलो नहीं सर यहीं सनातनपुर में उतरना पड़ेगा वो क्यों पाली नगर तक जाने में एक्सिडेंट हो सकता है सर ठीक है यहीं उतरो लेकिन यहां भी दुश्मन है सर तो भई एक्सिडेंट में मनने से तो अच्छा है दुश्मन का सामना ही कर ले लेकिन वो बहुत खतरनाक लोग है सर तुम यहीं उतरो ओके सर भया करना करना कर दो अटर्थ हुए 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 कर दो सुना हुए आजय हुए हम तुम्हें देखकर हैरान नहीं हुए बिर सेंग और तन्हें देखकर कोई खास परिशा नहीं, हमको भी ना हुए वोई प्राणा रह्म, वोई ढंग, वोई मिजाज, वोई धमंड वो तो था और है, और हमेशा रहेगा वो रहे न रहे, पर एक फर्क तो आगया जरूर जैस्वर वो जो तो आसमानों पर उड़ता पिरे था ना आज तेरे पर जमीन पर लग गए राजेश्वर जमीन पर रहकर भी आसमान में उड़ता है बीर सिंग समझ गया हाथ दिखा अपनी उड़ान अब जे ख़ड़ा तू और जे खलम मैं और जे रहा बिच में पिस्टॉल उठाए पिस्टॉल और चला गोली मुझ पर निकाल ले तो अपने दिल के अर्मान मैं तेरे सामने ख़ड़ा हूँ हम खराद नहीं लेते भी सिंग हम तुम्हें मारेंगे और जरूर मारेंगे लिकिन वो बंडूग भी हमारी होगी गोली भी हमारी होगी और वक्त भी हमारा होगा बंदूख तेरी, गोली भी तेरी, दिन तारीख भी तेरा, सुबह बोले सुबह, शाम का है शाम, अवाज दे तू, बीर सिंग तेरे को सामने खड़ा मिलेगा तुम्हे तो वक्त लाएगा बीर सिंग, आज वक्त तुम्हारा है, सैना तुम्हारी है आज तो हमें सिर्फ ये देखना है, कि ठाकुर राजेश्वर के सीने पर पहली गोली कौन चलाता है साथ के चैर के आथो तेरी मौत ना ओरने की रजेश्वर, जहां पर तु खड़ा है न रेजेश्वर, इस धर्ती पर अनाज बोया जाता है पसले काटी जाते हैं, नहत्य आदमियों का खून भागे, इस धर्ती को नापाख हमने नहीं उन देना अच्चा हुआ करणल सहाब आप आ गए बीर सिंग से कहिए, के शेर को साप और बिच्चु काटा नहीं करते, दूर ही दूर से रिंगते हुए निकल जाते हैं और फिर सौधा जिन्दगी बचाने का नहीं, जिन्दगी तबाह करने का हुआ था और ये तबाही हो कर ही रहेगी कुनाल, वक्त बीता जा रहा है, तुम्हें अपने घर वालों से बात कर लेनी चाहिए देखो अमला, दादा जी ने घर के चारों तरफ पहरे और बढ़ा दिये हैं तो? थोड़ा वक्त और दो तो ही ऐसा नहों कि मैं मर वासू, पापा ने मेरा हविली से बहार अना जाना बंद कर दिया है अब मैं शाय तुम से नहीं मिल पाऊंगी बारूत भड़ कर धरती को चीर सकती है रादा लेकिन तलाब में खिलने वाला फूल तो खिलता ही है टायलोग अच्छा बोल लेते हैं आप अच्छन भी अच्छा कर लेता हूँ रेली? लेकिन अब हम कैसे मिलेंगे वासू इसका तरीका ढूल आया हूँ मैं तरीका? यह तीन रंके गुबार है ना अगर तुमने लाल रंका गुबारा उड़ाया तो मैं समझेँगा ठैरो खतरा है अच्छा और अगर मैंने ये पीले रंका गुबारा उड़ाया तो पीले रंका गुबारा उड़ाया तो मतलब याद आ रही है इलू, इलू और अगर ये हरे रंका गुबारा उड़ाया तो मतलब आ जाओ और फॉरन एक पंची बनकर आजाओंगा तुम्हारी हवेली में वाह मेरे प्रेम की पंची पच्छास बंदू के तैनाथ है हमारी हवेली के आजपास बुला करते देखिए बंदू के चलती है या आशिक का जादू चालेंज चालेंज अगर इस सौदे में मैं जीत गया तो फिर क्या दोगी ना बाबा मुझे यहां कोई चैलिज नहीं करना जिसमें तुम्हारे जान का खत्रा हो मैं राजेश्वर से मिलने उसके घर गया था तो पता चला कि सब लोग राजा महिंदर के साथ समस्तेपूर गयें शिकार खेने हाँ शिकार का शौक तो उसे बचपन से है मांधारी तुम तो उनके बचपन के दोस्त हो उनको कोई रोश्णी दिखाऊ ना यार करनल साब जो घर बरसों से अंधेरों में बन रहा हो उन्हें बाहर की रोश्णी किस काम की उसका अंधेरा तो उस घर का कोई दीपक ही दूर कर सकता है ऐसा दीपक उस घर में कोई नहीं जिस दिन होगा ना शिव कसम मंधारी उस दिन एक टांग पर नाचेगा करनल साब एक टांग पर यह क्या से तुमने तो गुबारा था तुम मैंने छोड़ किया लेकिन वह मैरा गुबारा था तो बहुत तुम्हें वालू में ना तुम्हें कमरे से दाहर निकलने के इजाज़त नहीं है अंधर जो गुबारा कर दो कर दो कर 2 0 कर दो कर दो तू पंची पर देसी तू जोगी है के जादू गर इन में से कोई भी नहीं मैं सपनों का सौदा गर सौदा गर सौदा गर दिल लेले दिल भी खर दिल लेले दिल भी खर सौदा गर सौदा गर दिल लेले दिल भी खर सौदा गर सौदा गर दिल लेले दिल भी खर सौदा गर सौदा गर सौदा गर दिल लेले दिल भी खर प्यार का सौदा कर लो तेरे साथ में कैसे प्यार का सौदा कर लो ऐसा कोई वादा कर मैं जिस पे भरोसा कर लो जो चाहे लिख वाले मुझसे कोड़ी का गर सौदा गर दिल लेले दिल भी खर दिल लेले दिल भी खर जो गर जो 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 पार सौदा गर गरस किसे भी खर बंतर भी हर दिल भी खर घ्माच बंतर गर खर दिल लेले वादा कर दिल भी खर जो बंतर गर भी खर झाल झाल जिल तो है पर दिल के पर दिल के परमान कहां से लाओं दोली सहरा गंगन सब सामान कहां से लाओं ठोली सहरा गंगन सब सामान कहां से लाओं खाड़ा सा सिंदूर कही से लेयो कस जागर साधा दे साधा दिल लेले दिल दी कर साधा दिल लेले दिल दी कर साधा दिल लेले दिल कर साधा दिल लेले दिल लेले साधा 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 दिल लेले बड़ल के लिए जाओर के लिए, बड़ल के लिए, बड़ल के लिए, साथ गे लिए, यह तो बड़े पापा है और यह मेरे दादू है अल्ला के नाम से इश्वर के धाम से ये तो ये तो ये तो होना ही था तुम दोनों की महबबत पर मंधारी के दस जनम कुरवान मेरे बच्चों वाँ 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 हम समझे नहीं मंधारी काका यही तो तुम्हे मालूम नहीं बेटा तुम दोनों जिनकी उलाद हो, वो आज एक दूसरे के सबसे बड़े जानी दुश्मन है और जो एक जमाने में सबसे गहरे दोस्त है जी सुनोगे इनकी कहानी तो सुनो समझ गया ना सारी कहानी ए दुश्मनी जान लेवा है बचड़े और तू सनातनपुर की लड़की से छुप छुप के मिलने जावे ए बात कहीं जीजा जी को पता लग गई तो वो कौन सी बात चुनिया बाबू कुछ बात नहीं जीजा जी मैं समझा रहा था मैं इसे बोल रहा था कि सनातनफुर के मजदूर के साथ भी दोस्ती करने का मतलब है बिच्छू से दोस्ती करना बिच्छू से भी हम दोस्ती कर सकते हैं उसका जहर भी पी सकते हैं लेकिन सनातनफुर का पानी भी हम बरदास्त नहीं कर सकते मेरे बेटे ये है कहानी उन दोस्तों की जो आज दुश्मन बन चुके है अगर तुम दोनों की महबबत पवित्र गंगा है तो ये दोनों उस गंगा के दो किनारे हैं जो कभी नहीं मिल सकते हैं कभी नहीं अगर एक किनारे हमारी मुखबत की गंगा को डोपने की कोशिश करेंगे मंधारी काका तो फिर ये गंगा भी बाल बनका इन किनार को तो देगी और फिर एक सेराब आईगा नहीं मंधारी काका मेरी बड़े पापा बहुत अच्छे हैं वो मेरी खुशी के लिए आप में सब गंबुल आ सकते हैं हम उन दोनों को हिर से दोस्त बना देंगे है ना वाँ मंधारी काका सुन लिया प्रभू सुना तुमने अब परिक्षा तेरी एदोस्त मेरी नहीं मुझे तो बस ये देखना है कि तु इनकी महबबत को प्रेम की गंगा बनाता है या खून की नदे हमारे बच्चे ने जनम ले लिया है कुना बाबा बच्चे को लेके दादा बीर के पास गए हैं तुम जल दिया तुम्हारे इंतिजार में अमला ये नहीं हो सकता ये लोग ये लोग मुझे मार देंगे क्या हुआ बेटा खुला गाम राधा है तो कहना कि मैं मैं शहर चला गया तो तीन दिन में लोटूंगा या फिर फोन करूंगा ठीक है कि ये बच्चा राजेश्वर के पोते कुनाल का है बाबा उसने अमला को प्रेम जाल में फटा कर अपनी वासना का शिकार बनाया यानि हमारी इज़त को मिट्टी में मिलाया इसका जवाब हमें देना होगा बाबा देना होगा सबसे पहले आमला बेटी को हमारे पास लेकिया होगा बच्चे को जर्म देते ही वो कुनाल को ढूलने पाली लगर गई है दादा भी कुनाल कुनाल मोलाल जी जी मुझे कुनाल से मिलना है जी बहुत सरूरी काम है उंसे तेरी कहानी में समझ गया बचडी तू कबरा नहीं ममा मैं गुनाल का ममा आज़ा आज़ा चल उसके पास तेरी आज़ा है तेरी कुनाल कुनाल कि ए अ हुआ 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 है थाकुर राजेश वसंखिकार से लौट रहे है कि अचलागा बाजेश बाजेश भुटर रहे है कि अचलागा रहे है झाल झाल जूट है पापा, सरा सर जूट, यह हमारे खांदान को बदनाम करने की नहीं साधिश है अरे बदनाम को क्या बदनाम करना कज्जा बबूब आज सारा गाउ जान गया है कि तुमारे बेटे ने इस बूड़े गरीब की बेटी से छपकर शादी की और उससे यह निशानी दी और फिर राज खुल जाने पर उसके हत्या कर दी खबादार अगर हत्या का अलजा मेरे मासूम बेटे पर लगा तो हत्या देखी है अभी दिखा सकते हैं एक लाश नहीं दक पचास सो हजारों हजारों लाशा मेरेगी पूरे गाउसे यूगोड़ाइट इतना गरूर है अपनी ताकत पर तो चला गोले अधैक लेकि आज तेरा पूरा खांदान कैसे मिटी ने मिला दिया जाता है चला गोले चला है कि अ kadar भी मेरे लेखे पर यह बेटे जोएं ना तो ये अंदे है या फिर बहरे हैं अंधे यू है कि सामने वो आदमी उस बिचारी लड़की की लास लिए ख़़ा है पर इनको वो लास दुखाई ना देती और वो बच्चा भी लग बुलग के रो रहा पर इनके कन्ना में कोई आवाज ना पड़ती बीर सेंग अमारे बेटे अंधे नहीं है और बहरे भी नहीं है अंधे इसलिए नहीं कि सारे तमाजे के पीछे चुपे तुम्हारे किसी नाटक को देख सकते हैं और बहरे इसलिए नहीं कि इस बच्चे के रोने में वो किसी दुश्मन की आवाज सुन रहे हैं कि अधा प्रजेस्वर्जी इस बात थारीमारी दुश्मनी कितना हो रही हूं जबात और इंसानी रिष्टे वितर के जजबात की बात हो रही हूं तो जजबात की भीक सर उठाकर नहीं सर जुगा के मांगी जाती है वीर सिंग्ग तो जेसर साब ये जजवात हैं एक गरीब मासूम बच्चे के, जो आप से अपने रिस्ते का हक मांगने आया है, और हक, हक हमेशा सर जुका के नहीं, सर उठा के मांगा जाता है, पर आप देखने न, एक दिन ये बच्चा आएगा आपके सामने सर उठा के, और ये इसलिए आ की बाते साथ, चलो, आज तुम्हीं बेवफाई का मतलब तो समझाया, इस गाउं के प्रधान बनने से पहले, बेवफाई के प्रधान तुम्हीं तो थे बीर सिंग, आज भी, हमारी बेहन पाली कांता की आत्मा, इन पहाव में भटकती है, तुम्हारी बेवफाई के नाम स चीखती हुए, ये तुम्हीं नहीं सनातनपुर का इतिहास जानता है, तकदीर के हादिसों से न, इतिहास नहीं बनता है रजेश्वर, और पुराने जखमों को अगर तुम कुरेदे होगे, तो खून के फवारे फूटी कलेंगे रजेश्वर, शवकसम तलवारे मियानों स गरीब बेबस किसानों की जमीनों पर अबजा करके अपनी जजादें खड़ी करने वाले तुम लोग, वो तो भी प्यास की बात करते हो, अप्रू के इल्दाम में तुम को अधालत में 14 साल की सिजा दीना, काम दी, काम दी, हासी के तखते पर चरहत देना था, हासी के तखत की सैंग! गतल क्या था? और गातल कौन था? ये हमसे ज्यादा तुम जानते हो और यह इतिहास के बात ये ठाक राजेश रसेवे इतिहास बताता नहीं इतिहास लिखता है, इतिहास बनाता है और अब सुनो, इस ठाकुर का फैसला ना ये बच्चा हमें कभूल है और ना कभी कभूल होगा जी गए अगर तुम्हारा यही फैसला है राजेश्वर तो फिर तुम हमारा फैसला भी सुनो आज के बाद ये मासूम बच्चा जो है ये सनातनपूर में ही मेरे पास पलके बला होगा मेरे पास लेकिन जिस दिन तक तू तू या तेरी आउलाद इस बच्चे का हक कुबूल नहीं करेगी उस दिन तक हम तेरे घर में भी कोई शादी ब्या नहीं होने देंगे राजेश्वर माली नवर के किसी घर में कोई संतान परवान नहीं चड़ने देंगे हम कसम है मुझे को मेरी और मेरे बच्चों की कसम है मुझे सनातनपूर के हर बच्चे बूड़े और जवान की कसम है कसम है अगर ऐसा कभी हुआ जब कभी हुआ तो वो सनातनपूर का आखरी दिन होगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आखरी वोर्निंग देता हूं लास्ट वोर्निंग कि कि अज के बाद अगर किसी भी तरफ से गोली चली तो मैं आपके हत्यारों के लाइसनस कैंसल करवाने के लिए सरकार से अपील करूँँए तब ज़ब गया आप लोग यह क्या हो रहा है दादा बीर रज्जेश्वर भाई आप लोग बड़े आपको कुछ कहना चाहिए पसम तो इन लोग ने खाई है हमें तो सर्फ जवाब देना है जवाब इन्हें समझाइए करनल साहब इन्हें जिन्होंने कसम खाई हमारे बच्चों को खतम करने की और ऐसी कसम राक्षस ही खा सकते हैं अरे राक्षस तो ये पूरा परिवार है करनल साहब जिनके पापो की निशानी आज भी हमारे माथों पर मड़ी हुई है स्टाप इट यार स्टाप इट बैने आपको यह शान्ती के लिए सुना के लिए बुलाया है जी नहीं वो वो तबी तक सेशन पहुंच गए होंगे ये क्या करिए रादा यही सचे कुनार मैं मत्तु की बिना तहरे सकती रादा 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 मैं तो कायर निकला लेकिन तुम्हें कायर नहीं बनने दूँगा तुम जो ठीक समझो वही करो रादा बीटी रादा तुम जाओ मैं समान लूँगा बीटी रादा रादा राद अरे कहा न आ मैं तुम्हारी कोई मदब नहीं कर सकता जा तुम जा यहांसे लेकिन आप मौबत के मसीहा हैं यही सोचकर तो आएं आपके पास क्या करूँ तुम यह सला दूँ कि तुम दोनों भाग जाओ और शादी कर लो ताकि यह दोनों भड़के तुम दोनों का खून कर दे यह सला दूँ कि तुम दोनों आत्मत्या कर लो ताकि दोनों गाउं में गोलियां चलें, खूनों और सैंक्डों बेगुना मारे जाएं, ये सला दूं क्या? तो हम क्या दरे मंदारीका का? बस एक ही सला है मेरी, कि लाट जाओ अपने अपने घरों को, और खूल जाओ अपनी महबबत. महबबत के लिए हम अपने घर की चौखट छोड़ चुके हैं मंदारीका का, तो कहां जाओगे? भगवान के घर. चलो राबा, ताकत के सामने महबबत के पेगंबर अपनी हार मान सकते हैं, महबबत करने वाले नहीं. खेरो! अगवान के पास जाओगे, आत्मात्या करोगे, कायर! एक रास्ता है मेरे पास, लेकिन खतरनाक है, चल सकोगे? बड़े पापा, हाँ, मैं कुनाल बोल रहा हूँ. कुनाल बेटे, राधा कैसी है? राधा, बड़े पापा, वो अपने कॉलिज स्काउट कैम्प में सिम्मला गई है, दो महिने में लोटेगी. अच्छा बेटे, अपना ख्याल रखना, समझे? जी, बड़े पापा. लेकिन पापा, हमारे बच्चों की शादी? शादी होगी, और जरूर होगी. ये मत भूलो के जिंदर, कि अगर बी सिंग जैसे हमारे दुश्मन है, तो राजा महिन्द सिंग जैसे हमारे दोस्त भी हैं, राजा के लिए हमने लड़का देख लिया है. नहीं, नहीं, मंदरी काका, ये सब्भाव है, सब्भाव. इसमें खत्रा ही खत्रा है. खत्रों के जाल में फंस कर तुम यहां तक आ चुके. अब मेरे पास तो यही एक उपाय है, विथी. आखरी उपाय, आखरी उमीद. आखरी उमीद? लेकिन मंदरी काका इसमें हमारी हत्या हो सकती है. नहीं, रादा. मंदरी काका ठीक कहते हैं. ये हत्या आत्मात्या करने से तो बहतर होगी. और कम से कम दुनिया को हमारी प्रेम की सच्चाई का तो पता चलेगा. लेकिन वासू, इनका मतलब पथरों से पानी निकालने का है. अगर फराद अपनी महगूबा शीरी के लिए पार खोद कर दूद की नदी निकाल सकता है. तो हम भी इन पत्थरों से प्रेम की गंगा निकाल सकते हैं. हमें आपकी दी हुई परिक्षा मन्जूर है मंधरी काका. वस्तू, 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 चल्दू, यह था मैंने कहा, वैसा ही करना. किसकी इजाज़त से भागे थे वहां से हत्यार छोड़कर. इसलिए चाचा, क्योंकि अब मुझे आपके हत्यार नहीं उठाने हैं. क्या? हाँ चाचा, आखिर, आखिर क्या दिया इन हत्यार हैं हमें? कून, लाशे, अनाद बच्चे, विद्वा औरते? अरे मुर्क, यही चीजे तो दी हैं पाली नगरवालों ने हमें, इसलिए तो यह युद्ध है. लेकर नहीं करना है मुझे युद्ध, जो बदले की भावना में सद्यों तो चलता रहे. यह बदला मेरे भावना का है, तुम्हारे बाबा का है. मेरे बाबा ने यह सब नहीं चाहता, वो तो दुश्पनों को नहीं, दुश्पनी खत्म करना चाहते थे. तो फिर हम समझ लें कि तुम्हारे युद्ध से इंकार है. युद्ध तो माबारत का भी हुआ था, कौन जीता था उसमें? अब बेटा, ठीक ही बोले तु. कोई जिते हैं या कोई हारे, कार बनके तो नहीं नहीं रहे सकते हम. लेकिन दादू. तेरियां बातां सब सुन लगी है, मुने बेटे. जब तेरी उमर कम है था, मुझे भी ऐसी बातां करने का बड़ा शौक था. लेकिन आज मेरे आदर्श मुझे हत्यार उठाने से मना कर रहे है, दादू. गगन, जब इसकी आत्म ही नहीं मानती है, तो इसके हाथ का उक्तिंग है, और गोली क्या चलाएगा ये है? बेट दर्श के बापिस, अचारिया जी के पास, निजा इसको, बेट दो. ये तो बहुत बढ़िया फैसला किया, तुमने दादा भी, ये बात मैं तुमको बहुत पहले कहने वारा था. तो कई क्यों ना, कहना चाना है. कर देर आए दुरूस्ता है, अब मैं तो कल जा रहा हूँ लाली परवत अचारिया जी के पास, तुमको तो छोड़ आँ इसको भी उनके पास. जे तु बड़ी अच्छी बात है, अचारिया जी के पास जाना, और अचारिया जी को कहना, कि जब हम लोग यहाँ लड़ मर लेना, और सब खतकों जाए, तब भेज दे अपने इस किसन को हमारे पास, बंशी बजान के लिए अपनी, सिट्टी बजाता फिरेगा इन पाडि मैं, सिट्टी मा, मैं थोड़ी दिनों के लिए तो जा रहा हूं मा तु मेरे पास आये कब था, बेटा मैंने तो सिर्फ तुझे तस्वीरों में बड़ा होते देखा दादू, मुझे माफ कर देना दादू ओ नदान, तु क्या जानता है, मेरे दिल का तुखला है, तु मेरे दिल का तुखला आओ, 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 शर्माओ नहीं, यह भी मेरा ही घर है मैं जन्मा भी यहां था, और मरूंगा भी यहीं पे हाँ, जन्मे का तो मालूम नहीं, लेकिन मरेगा तो तु जरूर यहां राम राम बड़ी दी, देखो, एक बच्चे को लेकर जा रहा हूं और दूसरी बच्ची को छोड़कर जा रहा हूं तुमारे पास बच्ची? अरे, यार, मन्धारी की जिंदिगी में भी ना जाने, क्या-क्या नाटक लिखे हूं है, दादा मुझा क्या नाटक की बात करें तु? अरे, वो खनकपूर में थीना अपनी एक स्वरस्वती बहन स्वरस्वती बहन? अरे, यार, वो पंड़ताई ना? उ, पंड़ताई, वो तो साला साल होगा मर गे विचारी अरे, वो तो मर गई मगर उसकी एक विद्वा बेटी थी, थी ना, वोः, वो सुमितरा सुमितरा वो तो जिनदा थी न? तु उसके टो, मर गई मुझे all राइट पूच arina पिचारी ख़त्योंलें तू तो दो महिने के लिए लाली परवत जा रहा है तू इसका क्या करेगा इर मेरे दिमाग में आया कि इस घर से भला इसके लिए और कौन सा घर हो सकता है तुझे ये गर क्या आना थाले लागे है और दि बड़ी दी दो तीन महिने की बात है घर का काम काज करेगी तुम्हारी देख भाल करेगी, अरे तू कही की तो घर की नौकरानी बन कर रहेगी, हाँ तू फिकर ना कर मंधाली, इस बच्ची ने ना, इसी घर में रहना देख बटी, तू चिंता ना कर, बस ये घर तेरा अपना ही है, ऐसे समझ, चल तू जवान तैयार, सब कुछ तैयार है, आईए, आपको सीमा तक छोड़ देता हूँ हाँ, सीमा तक, चलो संध्या होने वारी है, चलो ज़िए देखिये, आप रो ये मत मैं समझ सकता हूँ कि आप एक घर से बेकर होकर इस घर में आईए, लेकिन मैं आपको इश्वास दिलाता हूँ इस घर के कण कण में प्यार पर आए, और सब ही आपको बहुत प्यार देंगे है ना मा, हाँ जब कोई शुब शुबात होने वाली हो, तो उस वक्त गुडला कहते हैं के नाम है तरा चोरी? जी, जी रादा वासू हमारी आखरी उमीद है, इसका खयार रखेगा गगन, वासू हमारी भी आखरी उमीद है, इसका तो ईश्वर खयार रखेगा समझ गए ना वासू, इस प्रेम परेक्षा में तुम्हें पत्धर में पूल खिलाना है राजेश्वर की उस दोस्ती उस मासूमियत को वापस लाना है, अब जाओ बचाओ बचाओ करन, पेटे भाज़गर करन करन बठी यह लिजे अपनी बंद रुगा बचाओ बचाओ अब तो हमारी भी जान और राजा मेंद सिंग की भी जान हो राजेश्वर जी अब आपको राधा की शाधी की तारीक के बार में कुछ सोचना चाहिए वो तो सोची रहा हूँ हां अरे तुम जी यहां केसे जी वो आपके अंगोठी वापस करने आया था जी वो क्यों मुझे अंगोठी नहीं रॉकरी चाहिए जरू मिलेगी बैठो बैठो क्या नाम है दुभाना जी मेरा नाम कृष्णा कुछ पड़े लिखके हो जी मैं ज्यादा नहीं लेकिन अकल है अकल है तो फिर हमारी कुछ सवालों का जवाब दो जी काम करने से क्या मिलता है पैसा और मेहनत करने से फल मालिक का होक्म लौकर की जान सबसे बड़ा रिष्टा दोस्ती दोस्ती वो क्यों जी साब जी वो दोस्ती रिष्टों से नहीं दिल से पैदा होती है और सबसे खातरनाक दुश्मन कोई गहरा या पुराना दोस्त वो वो तुवारा आखरी जवाब हमें सबसे जयादा पसंद आया तुम पास वे शुक्रिया साब जी शुक्रिया शुक्रिया जी ट्ञुंख जाँ यु GPU जमें लिखागई detalा कुम दिखाग अगे हूं पहलो का तोफा जो ठहरा कजिरो ओ अपनी जबाणतों दरना वोर युस्यीपतेख तूंग घ二 topics इदर seldom अगत्धिन अब गड़ बबाबा मुझे ये बच्चा दुचार देशा हां बेटी तू ले जो तू ही चुप आई इसका ले ले अ आ आ अ चा श्रण नर्ण मुझ्टा नेडोची पिटा नेडोची मुझ्टा ये तो जाते ही चुफ हो गया तेरी गोड में और ये तो कमाले ही हो गया रिष्टेदार जो देखे है इसका बच्चे का रिष्टा तो बुआ भी मम्ता से होता है बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक देगवडी रादा, आज से बच्चा है न, इतरी जम्हारी मेरे सरकाब मूझ तो अलगा हो गया बच्चा भी चुप, मरपर्दी भी चुप, दोनों के दोनों चुप मुझ मत दया कीची है, शाम बापुझी, मैं बर्बाद हो गई हूँ मैं आपके मैं चिक्टी माँ बनने वाले हूँ जा वक्वास कटती है मुझे बचा लिजे नाप, मैं आपके पाउ पढ़ती हूँ खबरदाज इस बारे में जरासी भी जिबान खोली तो मैं यहां से नहीं जाओंगी जाओं मैं कहता हूँ, मुझे एक बार हूँगा तुम? और पर हाथ नहीं उठाते दोस्त हो, तो तुम क्या इसके खसम लगते हो? नहीं, वो तो आप है आपका फर्ज है उसकी इफासद करना उस पर हाथ उठाना नहीं मुझे फर्ज सिखलाता है, मुझे क्यों रहे, तुने मेरे दोस्त पे हाथ उठाया आप, वो तो ये सालाम मुझे पंच दिखला रहा था अच्छा, मुझे भी तो जरा इसका पंच देखने दे जी, आपको जल दिखा तेरा पंच नहीं साब जी, आप मालिक लोग हैं मालिक लोग पर हाथ उठाना शोबानी देता क्या बोला तो? कमाने वास्टर जी कमान वो तो शोबे, बात तो सुनिये जी शोबे पंच शाम, निकाल जलूत साले का साले, आग में तरे उछाम अगर शाम, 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 शाम जी सर, एक ते लड़कियों को छेड़ता है, अग जब मैने मना किया, तो मुझ पर हाथ उड़ाया इसने साब जी, साब जी माने कुछ नी क्या, साब जी मैं बेकसूर हूँ नहीं, तुम बेकसूर नहीं हो छोड़ दो इसे हमारी एक बात का जवाद दो जी जो जल्म करता है वो कौन होता है? अपरादी जो जल्म सेहता है वो कौन होता है? बड़ा अपरादी तो फिर तुम बड़े अपरादी हो हम तुम्हें इसके सजा देते हैं ये पिस्टोल लो और उसे शूट कर दो जी मैं तुम ताकत पर तमीज की लगाम जरूरी है लेकिन इतनी नहीं के बुजदिली बन जा है शूट हम शूट हम तुम्हारा निशाना क्यों चूका आपका हुकुम मैंने मौलिया साब जी क्योंकि आपका हुकुम इसे शूट करने के लिए था इसे खट पकरने के लिए नहीं अगर मैं इसे मार देता साब जी तो इसके साथ दो और जाने जाती एक उस औरत की और उसके होने वाले बच्चे की सुना भाई तुम लोगों ने हम तो पहा खोट कर ये हीरा लाए थे और तुम इसे पत्रों पर घसीट रहे थे हमने तुमें ताकत दी तो तुमने जल्म किये हमने इसे ताकत दी तो इसने इनसाफ किया यही फरक है तुम लोगों और इसमें इसने तुम्हारे जान बख्षे इसलिए के अब तुम इस लड़की से शादी करोगे और इसका यह इनाम मिलेगा के अब हमेशा यह हमारे साथ रहेगा आओ कुछनल बातां को क्या हो गया पता नहीं कि इस लोगों इस लोगों कहां से आयो तुम कड़कपुर से या सनातनपुर से कड़कपुर से जी के इसका बेटा है तू अनात हो जी बंदूग चलानी कहां सीखी बाफ वाज बता जी यहां कैसे दो वक्त की रोटी रहने को गार उसके अलावा अगर हमारे घर में जहांकनी की कोशिश की तो याद रखना तुम से जादा हमें बंदूग चलानी आती है यादता हो जी चोड़ दो से अमला के खून के वक्त कुनाल धुलीपूर पहुच चुका था वो यहां नहीं था ये बात सावित हो चुकी है दादा बीर ये बच्चा कुनाल का है और ने कुनाल के आई ज़ना है ये बात अगर कुनाल से मान ले वो तो ठीक है और ज़ना माने तो गोलियों से मनवा लेनी हो दादा बीर होसला रखो मामला कोट में दर्ज है एक बच्चे के लिए सेख़णों का खून तो नहीं बाहाया जा सकता खून जब भी बाहा करनाल साथ पाली नगरवालों की तरफ से पहले क्या समझे तो कुछ देजाचा कुछ नहीं एक बात ध्यान से सुन लो इस घर में अगर रहना है तो आख और कान बंद करकर रहना होगा समझे जी रखिराम इस पर नदर रखो राधा घर की सब शाफसफाई हो गई कृष्णा जी हाँ साब जी लेकिन वो नीचे वाले कमरे में ताला लगा है और उसकी चाबी शाद आपके पास है वो नीचे कमरे हमारी राधा का है ना उसकी चाबी हमेशा हमारे पास रहती है यह क्या कर रहे हो तुम जी वो एक तस्वीर के दो टुकड़े मिले उन्हें जोड रहा हूँ कौन जी तस्वीर जी ये वाली सफाई करते करते नीचे मिल गई थी देखकर लगा कि जरूर आपकी और आपके किसी गहरे दोस्की होगी तो मैंने सोचा क्यों ने इसे जोड का दिवाल में कहीं लगा दूँ बहुत खुबसूरत है ना साब जी माफी साब जी मैंने आपका दिल दुखाया हाँ दुखाया और बहुत दुखाया ये तस्वीर हमारे दोस्त की थी लेकिन अब सबसे बड़े दुश्मन की है कौन है ये साब जी इसे लोग बीर सिंग के नाम से बलाते हैं अच्छा अच्छा वो बीर सिंग तुम उसे कैसे जानते हो हमारे गाओ कटकपुर में आपकी और बीर सिंग की बहुत बाते होती हैं ओ क्या बाते चलती हैं यही कि आप बहुत अच्छा आद्मी है और बीर सिंग कोई खास अच्छा आद्मी नहीं है सूड़ा सूड़ा है कि कलेजा जलता है तभी शाराप पी जाती है बतलब तुम अभी बच्चे हो ये बाते नहीं समझोगे साफ जी उस दिन आपका इंसाफ देखकर तो मैं आपको और भी मानने लग गया हूँ कौन सा इंसाफ जी वही जो आपने उस शाम जी को बच्चा कबूल करने के लिए कहा वो उनका बच्चा था उनने कबूल कर नहीं चाहिए था एक बात पूछें साफ जी हाँ हाँ पूछो तो क्या कुनाल को अपना बच्चा कबूल नहीं करना चाहिए था जाओ मैंने मैंने कोई गलत बात तुम जाओ यहां से सुनो वो बात सिर्फ उस बच्चे की नहीं थी वो बात थी बीर सिंग की वो बीर सिंग सरे बाजार हमारी इज़त नीलाम करने आया था हमारे खांदान को जलील करने आया था क्या कुनाल ने हमसे कहा के वो बच्चा उसका है लेकिन अगर कुनाल कहे तो आप माननेंगे साब जी नहीं हर्गिस नहीं ये जिन्दगी की ऐसी गहरी चोटे हैं जो तुम अभी समझ नहीं सकते तुम जाओ माफी साब जी मैंने आपका दिल दुखाया अजीव लड़के हो पहले दिल दुखायते हो और फिर मौफी मानते हो मेरे दादू भी एका करते थे दादू फिर तो वो जरूर बहुत समझदार आदमे होंगे माफी साब जी यह लो चावी राधा के कमरे की आए आज से तुम इसकी देख भाल करोगे मालिक का हुकम नौकर की चान और देखो एक बात और याद रखना आज के बाद कभी हमारे उस दुश्मन का नाम मत लेना अब मेरा घर बजाद भू आभी मने ये राधा बहुत पसंद है ताधा से तुने पूछा है कि तू उसे पसंद है या नहीं आज राणी आईदा महलों से अरे ऐसा छोड़ा कहा मिलेगा तीन एकर जमीन अकेला मरद जा बेता ते रिशादी पक्की भू आभी पार लेकिन अरे भाग जागे चोरी के जो कान यान पसंद लागई ये तो धक्के खाती बिर्ती पीरू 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 आपकी बंद कर लो दुश्मनों की नजर लग जाएगी आप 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 जब तक हम के परवत अपनी जगा से हिलना जाए और हम मिलना जाए कोई पर याद न करना तू मुझे को याद न करना हाई क्या तुनों हो तो पर याद आती है नहीं रुकती नहीं रुकती तेरी याद आती है तेरी याद आती है जब तो अपनी अर्मानों की भुल्शन खिलना जाएं और हम मिलना जाएं नेंदे पर बाद न करना तू मुझे को याद न करना तू मुझे को याद न करना खाए क्या करू हो तोपे पर याद आती है नहीं रुकती नहीं रुकती तेरी याद आती है तेरी याद आती है तेरी याद आती है किया ते लुए भाइ, नि अ 1 औ उन्ट, और आया चे घाउ, और और हॉआ भाइ, ज बाइ, जी राओ, आया चे अज़िम जा फटार्श चार, झामे, और राद, याज और मुदिन हुआार, ए हाहाण ए हाहाण ए ए ए ए स्वाल मज़ ए ए एएराइबे ए ए ए ए प्रेम है कोई रोग या जोगी का जोग प्याद के दुश्मन लोग प्रेम है कोई रोग या जोगी था जोग त्यार के दुश्मन लोग जब तक काटों पे चलते ये पाओं छिलना जाए और हम मिलना जाए कोई पर याद न करना तो मुझे को याद न करना तो मुझे को याद न करना हर्टा करो हर्टों पे तेरी याद आती है नहीं रुकती नहीं रुकती तेरी याद आती है करख मुझे मारोड़ करना तो मुझे में लग कर दो भ magari हमार्ट यू… Allo allo aller allo all the all the all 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 कर दोला कर दो कर दो कर दो इसना टो मन तुर अुर만 कर दो कर दो। भार इसना डोको भीना टीक विल्ट नर्णाव में कि अना अवा कि बालत ए सक्रदा में के लिग यहा है कि आको ए पालत ए दो बयो को बना तो जहा है यह कंगन तेरे लिए नहीं नहीं चाहिए मुझे यह तुम्हारे कंगन अरे तु मेरी होने वाली बीबी है छोड़ो मेरा रास्ता इतने प्यासे तेरे लिए भाभी तुम सब लोग एक बात कान खोल कर सुन लो इसकी शादी कहां होगी यह कहां जाएगी कहां उठेगी बैठेगी इस बात का फैसला मैं करूँ सिर्फ मैं मैं के जादू चलाया सुझपन यह लड़की आज तक हम से जूट बोलती है यह बुआभी माजी जूट यह सुमित्रा की बेटी नहीं बलकि मेरी चचेरी बहन अमिता की बेटी है इसकी मा मेरे बच्पन की बड़ी पक्की सहेली थी और बड़े रईस खांदान की थी जी आज से यह इस घर में नौक रानी नहीं रानी बनकर रहे थी माजी चल बेटी माजी आंसु पोंचो और चलो अरे जे तुम बें भी सोच चे था किमारी राजा बिटीया जो है ना है किसी अच्छे खांदान की लड़ी आपको पता है कितनी इज़त थी इसके बाबा की हमारे गाउं में अच्छा हाँ और उतनी दिल वाली थी अमिता देखा बिटी कैसे तरीफ कर रही अपने बच्पन की सहली की मैं क्यों नी करूंगी मेरी तो बहुत दोज थी तो हमारी कौन सी दुश्मनी थी बन गया दुश्मन कट्ट मेरी संतान का बैरी बड़े बाबा आप भी तो उसके संतान के बैरी बने है ताधा जी चाब सुजा की खाना पर रोजा क्या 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 खेदेंगे इसको हमारी स्टोरी क्या मालूं अब पता इसको हमारी स्टोरी का साब जी हौल में पार्टी चल रही है आप नहीं गये तुम हमारे पास पैचे रहो उस पार्टी में सब जाहिले कठे हैं वहां हमारा क्या काम क्या बताएं क्रिश्ना किस किस को सम्झाएं चलो अच्छा हुआ दीवान की काम आ गई अपने जे दीवान वी तो पागलपन का दूसरा नाम होगे है इसका मतलब? इसका मतलब कि जिस बाईरी की तू बात कर रही थी न जे रजेसवर तो बच्पन से ही पागल था पर बड़ बबाबा मा जी तो कह रहे थी कि आप दोना बच्पन के बहुत कहरे दोस्ते थे न बच्पन था बेटी बेवकूप से अकल नहीं थी समझ नहीं थी तुम्हें कोई गाना आता है जी हां एक आता है कौन सा? जी वो इमली का बूटा, बेरी का पेर सुनाओ साब जी तुम सोडा डालो अब तु खाना लगा बेटी खाना लगाती समय नो दुश्मनों की बात दिखर दे तुम जो तस्वीर जोड रहे थे ना जिसकी वो और हम यह गाना गाया करते थे हां यह गाना लेकिन मैंने तो सुनाए बीर सिंग ने आपको पढ़ाया बीर सिंग ने राजेश्वर सिंग को पढ़ाया उस चाहिल ने अरे वो तो अब तक अपनी भाशा हिंदी नहीं बोल सकता ठीक तरे वो कृष्णा वो स्कूल नहीं जाया करता था स्कूल के अंदर नहीं बेटे मैं तो स्कूल के बाहर ठाला रहता था घंटों इसका इंतिजार करे था अरे लुझ राता है रोज राता है जरम गरम दूद प्विलाता था अच्छा किसके दमाग में धरी रहे ठंडक रहे ठीक तरह से बढ़ा बन अच्छी तरह से जिजगी में तरकी करे बढ़ा अदमी बने बन तो गया बढ़ादमी बहुत स्वाव दागर पर तिल इसकर पी इतना सा है कितनी मौबबत थी हमें उससे हम उसकी बैल गाड़ी को धक्का दिया करते थे धक्का धक्का देते थे टांग तुरुआली थी हमने उस दिन जब उसकी टांग तूट देछी ना तो हमने भी अपनी टांग बढ़ा जी पर हमने ले लिया साथ दिन सब एक ही टांग को टिक टिक टिकड़ा रहा है अच्छा अरे वो दोस्ती क्या समझेगा हम बदेश जाकर भी उससे नहीं भूले राज उसे राजेसर सिंग हो गया और ऐसा भी बद्ले के बंदू कहितान ने बड़ा भ्यानक धोका दिया उसने हमें हमारी बहन पाली कांता ने उसकी वज़े से आतम हत्या कर ली अब बद्ले में उनने कैसा घाव दिया मुझे मेरे चौहन बेटे विशाल का खून करा दिया विशाल की मौत के घम में शरीक होने गए थे हम और उसने हमें गतल के जूटे अलजाम में जेल करवा दी जेल जेल का पर ने कराई थी? किसने बिचाया था हो गाल? घर में तो खुदी पाल लख रहे हैं साप अब बिच्छो एक बून पानी भी मांगेगा दाम से तो हम नहीं देंगे उसे नहीं देंगे अगदार कहीं का घमनी, जाहिल, हट्टे, कमार पाखनी, एक नमर का पाखनी मैं बोलू ओ मैं तेरे राम कहने कियो सुमार या देख बेटी, राधा बेटी, तू तो आपड़ी है ना जी तो जजबात है ना, वो उबलाती है बाहर और जबात मैं ती सकी है ना ये तेरे मेरे में ही रहने चाहिए ठीक है किसी और को नहीं बताऊ ना, बिल्कुल नहीं वो बागी ओ जो है ना उसको तो न छोग नहीं यानि आप दोनों कभी नी मिल सकते साब जी कभी नहीं, कभी नहीं ये आपने किस नातक में फसा दिया हमें मनारी काका जिन्दगी एक नातकी तो है बेटी और आज इस नातक के मारती को हमें एक सबक सिखाना है वो आ रहा है, तुम समझ गई न, ये लोग, जाओ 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 हिमनी का भूता बेरी का पे हिमनी खट्टी मीथे बे इस जंगल में हम दोशे चल घर जल भी हो गई दे चल घर जल भी हो गई दे लिका बूटा बेरी काथे लिका खटी नीथे दे अच्छा था लंगीर बड़े बाबा किस सिखाय चनेगा पहले बताईए अच्छा था कि नहीं प्राणा गाना होए आज के बाद एक खन्न में एक गाने की आवाज नहीं आणी चाहिए लेकिन सारा जमाना गाता है इसको दुनिया गाती होगी पर तू नहीं गाना है मैं गाऊंगी तू गाएगी? तू गाएगी? अगाऊंगी फिर मेरे घर में नहीं रहेगी तू क्या इसका मतलब आप मुझे घर से निकाल देंगे घर से नहीं तुझे गाउं से बाहर निकाल दूगा मैं क्या वाँ दादा बीर्वा मैं तो तेरे पुते को स्वर्ग में बिठा करा रहा हूं अार तुम्हारी बच्ची के साथ ऐसा स्लुक कर रहा है यार ये श्लूक लूग की बात नहीं है वो गहना गा रही थी, वो गहन तेरी जागीर है क्या हिटलर बन गए है तेरा बस रखो तक आ तो आरती क्रणे वह कौन भी है वह ओम जंजगदीश हडों ऑली जगदीश हरे की बात नहीं हो रही है उस गाने की बात हो रही है वो जिससे दिल पे चोट लगे है दादा अबीर पत्थरों को चोट नहीं लगा करती चल बेठी इस पत्थर के साथ नहीं रहा चल तू मेरे साथ मेरे घर पर रहेगी के आर चाहल को अखर ऐलिया स्याथ क्याल कि अ bendत्र श tenía protea कसे चाहएं तुकण तुने इसके दिल के मतलब या दणबीर प्ष्क की जब इन तुकड़ों को जोड़ने का खयाल आ जाया ना तेरे भेरे मेरे थैप पास और ले जाए हूं इसको चाहाल बेटी और अधा मेट्टी, और अधा मेट्टी इस जंगल में हम दो शे, कल खर चल दी हो गई वे, इमली का भूटा बेरी का पे, इमली खरती नीके वे मैं कुछ भी कर जाऊंगा, तेरे लिए मर जाऊंगा जाओंगा, मैं कुछ भी कर जाओंगा, तेरे भी ये मर जाओंगा, मेरे लिए तू इतना जे, ये तो ये बक्तन का जे तिनक तिनक तिनख थार, तिनक तिनक रे, तिनक तिनख थे, तिनक तिन का भूता भेरी का फेर, इमली का रची दीखेवे ऐो मुल्धौरी वैетр की तस्थीर लगा रखे तुने उस गहमँदी की तस्थीर लगा रखे ये तेरा यह तो दोस्त है ना था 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 अब कोई दोस्त नहीं है मेरा तेरे गुस्से में मन्ने मुअबबबब की जड़क नजर आ रही है दादाबीर मुभबध? तेरे को मेरे शचय पे मुभबध दिखाई पड़ है तेरी अक्ष्यमें तो मुट्य हो गया मंदारी तो बुड़ा हो गया तेरे दिखाईना पड़ है अले खाना तो तूसी का खा रहा था देख देख इसके बाप का गण माया है आपको रजेश कोछी ओर रजेश ररा एए ओकी रचुपके बदादूची अधर्याव मेश ओम आलोम बार निकल लिगा जटेश कर खड़ा है तरे स्थावने में एहे दाटा भीर दो पैसे क्या कमा लिये आपने आपकी बड़ा तोग समझे तोग ओए इसी मत्ती मेशे तोग बड़ा हो या तू अब बुल गया आपने करी भाईयां के ओ नाले वाली स्कूल में पड़े था इसके तो उजामे में नारा बंद नहीं हारे था मैं शिखलाया शिखलाया कि नहीं और आप देखा तमासा मेरे लल का रहे हो मेरे लल का रहे मेरे चलेंज करे महलूम में बैठके ना अंग्रेजी पार्टी करता है अंग्रेजी दारुपी तरा कुप अंग्रेजी नारोड़ देखाथ अंग्रेजी मारता है अज़ायादे आज जमीन चले अऊपर मेरे शाओं ये ओर देश ही जार भल पी देश ही वनापी कर रहे ही जाका जाक अब फिर करत आए पहलो हुआई है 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 हुआ जब खुली चिलाएं तर जब मेरी छाटी के उंकर चलाओ वो इबली का पूचा, देरी का पेर, इबली काटी, शीचे बेर, अरैसे डंगलो में, एकाई सेर, एकाई सेर, एकाई सेर, तुमारे नाम में माइकल थापा ने हौंग कॉंग बेंग में दो करोर रुप्या जमा किया, मगर इस जायदात का कागदात हमको अभी तक नहीं मिला, आप भी कैसी बात करें थापा साब, ए मेरा मॉंटी बहुत जल्द ठाकूर खानदान का नामाद बनने वाला है, उसके बाद सारा पाली नगर आपका, आपको करन और राजा का रिष्टा पसंद नहीं, पसंद क्यों नी जीजा जी, लेकिन सनातनपुर के खत्रे को देखते हुए, मुझे तो लगता है के रादा बिटिया की शादी, अपने गराने के किसी लड़के के साथ हो जाए, तो बहुत बेतर रहेगा, आपकी नदर में कोई ऐसा लड़का है, लो, अपना मौन्टी, आपका बच्छडा मौन्टी, जी, बड़े हैं आप, धपड मार भी सकते हैं, जी, सुना है आपको बड़ा जोरदर थपड़ पड़ा है, हाँ, पड़ा है, मैं आप इस घर में नहीं रहूंगी, यू चून या, माइकल थापपा के काले चश्मे में मन्ने बड़ा गुसा दीख रहा है, तू पेपर का इंतजाम के, पेपर का, और रजेश्वर के दस्तकत के साथ, बड़े मामा, कुनाल, मामा, मैं अपने किये पर बहुत शर्मिंदा हूँ, ओ, बच्चा मेरा है, और मुझे कुबूल है, लेकिन बड़े पापा से आप भी मुझे बचा सकते हैं, प्लीज मामा, मैं आपके पाउंग पढ़ता हूँ, वली राम, टेलीफोन कट कर, और मेरा इंतजार कर, बाई गाट, मुझे बचा लो मामा, मामा मुझे बचा लो प्लीज, बच्चडे, जैसा मैं कौँ, वैसा कर, हाँ मामा, तुम्हें यहाँ नही हाना चाहिता कुना, ए्यारी बात संचुरादा, यह मेरा बच्चा है, और मेरा से लेसा ले जाने आया चुनिया मामा ने खास भेजाए मुझे चुनिया मामा? चुनिया मामा सबको तबाह करना चाते कुना और यह बच्चा मैं तुम्हें हर्गिस नहीं ले जाने दूगी तुम? तुम अपने भाई को इंकर कर रही हो? हाँ, भाई को क्योंकि मैं वासू की संगश को नहीं मुला सकती क्योंकि हमारे घर में ती मैनों से नौक्रों की तरह काम कर रहा है तो क्या वासू पालीनगर में है? हाँ, वो हमारे घर में बड़े बाबा का दास बना वेथ है और मैं यहाँ पे दासी पात सुनो राधा, घर चलो यहाँ खत्रा ही खत्रा है नहीं पाज़ी बगड़ो उसे जाज़ा तो जल्दी भाग जा भाभी वी वी मारी चाका नहीं पाली चाका क्या լल्दी, क्या कर्राया क्या ज़ी क्या पत्राया वी तेरा नाम वासु है कि नहीं नहीं चूट बोलता है आराम जाले या तुझे नहीं चूट अबे इस सच सच बता दे नहीं बोल बीर सिंग की अलाद है कि नहीं नहीं है अपने मुह से कबूल कर ले जान भज जयेती है नहीं तो हं अब मैं कबूल करता हूं कि मैं डाधा बीर संग्ग का लेकर मैं किसी कि हत्या करने यह चुणिया मममा ही है, इस आस्पीन के साफ से बचिएगा, तुम इसे छोड़ो, और हमारे सवालों का जवाब दो, इस वक्त मैं आपके किसी भी सवाल का जवाब नी दे सकता, राजा साब, क्यों? क्योंकि किसी से मेरा वादा है, और वो मुझे बुला रहा है, पकड़ो पकड़ो इसे, नहीं, तुम यहीं खड़े रहोगे, क्यों जी जा जी, हम शिकार पर लोम्रियों को नहीं, सिपाहियों को भेजती है, गया, तुम जाओ पकड़ो इस लड़के को मांधारी है, तुम क्या मुसीबत खड़ी कर रहे हो, कल सुबह हो लिए और आज इस पार्टी में सभी मैमान आए हुए, मुझे आपकी शरुन लेने के सिवा कोई रास्ता नहीं मिला, मातो साब, तुम्हें तु मालूम है कि मैंने इस पार्टी में राजेश्वरा, अगर वो यहां पहुंच गए तो कयामत हो जाएगी, कयामत तो आचुकी है मातो साब, अब तो बस मातो, मातो नहीं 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 देखो बेटे, तुम्हारी यह गलती से कई बेकुनाओं का खून हो सकता है, बोईस पखलो इनको चुनाये की परसों से आपकी दुनिया में प्रेम करने वालों की हत्या होते आई है, लेकिन आज यहां हत्या नहीं, आत्म हत्या होगी अगर किसी ने भी हमें छूने की कोशिश की, तो हम इस आग में कुद कर चांद दे देंगे, यह कसा में हमें हमारी महपत की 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 महपत की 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 जमाने से बगावत की, जमाना कर ले अब पुछ बेए जी हाँ जी मुहबत की जी की जमाने से भगाबत की जमाना कर ले अब तुछ भी जी हाँ जी मुहबत की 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 मुहबत की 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 मुहबत की की जी मुहबत की जी मुहबत की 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 मुखबत की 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 जमाने से बगावत की जमाना कर ले अब कुछ भी मुखबत की की जमाने से बगावत की मुखबत की जमाने से बगावत की की जमाने से बगावत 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 की जमान दीरज रखो दादबीर आपके दस्तकत चाहिए वो क्यों पापा ने माइकल थापा को आपका पुराना किला एक सौदे में बेश दिया है पाली नगर के सौदागर हम है या तुम्हारा बाप आप थे अब नहीं वक्त बदल चुका है ठाकुर सहब हाँ बजलते हुए वक्त को तु हम देख रहे हैं तो तुम्हें हमारे दस्कत चाहिए जी हाँ अभी और यहीं हम तुम्हारे बाप को एक नहीं बहुत से दस्कत देंगे अभी और यहाँ कर आप बलाजेस्वर बाबू, दस्तखत करने के लिए साली जिन्दा उंगलियां चाहिए, नहीं तो गाड कसम बुल्लेट काड़ दता था रहे सीने में अरे बली राम के बच्चे, राजेश्वर की तो मुर्दा उंगलियां भी तेरी गोली को रोक लेंगी, चला गोली बलाजेस्वर बाबू, इस साध्य में घटा तो था रही है, बड़ा वेवी चुनियां, मिटा वेवी चुनियां, बड़ा हरामी है सालाज चुनियां 14 साल की तने जेल करा दी चुनियां ने मेरे आतों, और तरह पिच्चे से पाली नगर की जमीन का एक एक इंच माइकल थापा को बेच खाया अपने आतों और राजेस्वर तुतरंगों क्या, अब दस्तखत करने में एक फाइदा है, तेरी छोरी की इचत पचाएगी मैं तो कोठे में नचाओंगा तेरी रादा को चम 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 बली राम आप आप पाइद हराम जादे तुन्हें अपने घलीज गंडे मुंसे रादा का नम लिया, मैं तेरा मूँ ठाट कर दूँ हजाएएज़ छोड़ दीजे, छोड़ दीजे, छोड़ दीजे मुझे अचाईया ठाट जाए बली राट चोड़ दाजू अचोड़ इसको अमर जाना इनने बीरू इस दराथा का नाम लिया इसने हमारी सर्पहाथ डाला ये बजारी कुटा है ये छोड़ देखे बीरू मैं से नहीं चोड़ू आज मैं इसके चानल ये करा हुगा इस दराथा का नाम लिया हमारी सर्पहाथ डाला बीरू ये वही बली है जो बस्तन में उससे पड़ चुका है पहले भी आरामी था और भी आरामी है इसका साथ दे रहा है इस दराथा इसको अरे जिन्दगी फैंते है जूते चाटे रहा है ये फ़्यां उस पर चुद्धि को हुआ खोड़ दिया जो नहीं दिया खोड़ दिया बैद्यात के तो तू क्या पांगल हो गया है राज तेरे आसो मारा जावेगा नो तो उसका तो काम हो जाना और तेरा की होना है यह सुचा है यह सुचा है भाई साथ तू अदालत के कटेरे में ना कातिल बनके ख़ड़ा हो जाना है अफेर से होई रिश्वाई होई जेल की सलाखें और 14 साल कैद बाबुशक्क्त जे नपुंत सिक गडिये सारे यह दिनों के बीच में दिवार खड़ी करने वाले यह तेरे दिल में नसुर बनके जएर दोड़े है जैर फ्रound होडतो जनावर्ष है इसका बीच इननोंने बोया इंनने बोया पनफर्क का बीच हुई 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 ही साथ ही धे हुई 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 यह बुजॉ वोली मुबारक है सिर्फ थैंकिए शर्भाइब आओ दादावीर हम सबसे पहले होली तुभारे साथ खेलेंगे ना करणेल साब दादावीर के तो वर्सों हो गया होली ना खेली उनने क्यों बस मन ना किया तो ना खेली होली मौत हुई थी किसी की आप ऐसी समझे लो करणेल साब यह कुछ मर गया समय रहा हूँ मौत तो भी थी उसकी ओहो गुस्सा छोड़ो यार दादावीर होली प्यार का तेवार होता है मन ने किया ना कुछ ही कर लो करणेल साब पर मेरे उपर रंग ना फेकना होजा हम फौजी लोग हैं जबरदस्ती भी कर सकते हैं दादावीर आज 25 साल से तो किसी की इम्मत ना होई जो जो जबरदस्ती मेरे उपर रंग फेकना है हां का नर इस आदमी पर एक ही इंसा रंग पिंक सकता है हाँ हाँ हुआ हाँ हाँ हुआ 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 है नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता दापा ऐसा कभी नहीं होगा राजेश्वर को यहां लाना होगा और उसे मेरे बेटे के खुड का हिसाब तुकाना होगा हे राजेश्वर चल बीरू इमले का पूटा बेरे का पेर इमले का पूटा बेरे का पेर इमले का पूटा बेरे का पेर इमले खटी मीठे बेर इस जंगल में हम दोशे चल घर चल दी हो गई देर इमले का पूटा बेरे का पेर जिस दिन से तू रूट गया तेरी कसम दिल तूट गया ना जाने कब रात हुई ना जाने कब हुई सवे इमले का पूटा बेरे का पेर इमले खटी मीठे बेर इस जंगल में हम दोशे चल घर चल दी हो गई देर जल घर चल दी हो गई देर इमले का पूटा बेरे का पेर वच अ मने बतर बेरे जल है रच क्या आ प्रम आए गौनक प्यार के नाम की है, ये दौलत किस काम की है हीरे मोती, लगते हैं मिठ्धी के भी इमले का भूता, तेरी का पेर, इमली खटी मीठे बेर इस तंगल में हम दोशे, चल खर चलती हो गई दे चल खर जलती हो गई दे, इमले का भूता, तेरी का पेर इमले का भूता, तेरी का पेर, इमली खटी मीठे बेर इस तंगल में हम दोशे, चल खर जलती हो गई दे, चल खर जलती हो गई दे इमले का भूता, तेरी का पेर आज बहुत बड़ा तुफ़ान आने वाला है, एक दिन तेरी बाबा बेर से ही गई धर, कभी लोटके नहीं आए इसलिए तो जाना है मा, यही तो देखना है, कि आज प्रेम की बांस रिजीतेगी, या नफरत की दलवार बसू बसू हरामजादे, तु फिर यहां आउ रादा, हम भी ने बताते कि बगावत क्या होती है रादा, रुक्चा रादा, हरामजादे मुझे भगवान श्री राम ने भेजा है, प्रेम की रक्षा के लिए पाई गाद आउ रादा भादो बच्चे डरो नहीं मेरे बच्चडो अरे, चालीस साड की सेवा के बाद राजेश्वर ने मुझे निकार दिया तुम तो चार मीड़ने में रोड़े लगे प्रेम और विज्वास का दुस्मन है राजेश्वर है, तुम दोनों की साथी हम घरवाएंगे आज और अभी और देखते हैं गोर ससुरा उगली उठाता है तुम पर और देवन उसे दुप्यार्चे ठंडा करके भेज़ेश्वर पच्चो और माशूम लोगों में नफ्रत की आग भेला कर आदमी सरातनपुर और पारी नगर का राजा तो बन सकता है पर वह भूल जाता है कि अंत में अंत में वही आग उसे भी पकड़ लेती है अब देखना ये है राजेश्वर दादाभीर कि कैसे रोखोगी यांधी कैसे बुझाओगी आग इन सब तारों में बिजली का करंद लगा दिया गया है वाई गार और इस गेट पर वामनित लगा दिया गया है जो भी गारी आएगी उर जाएगी आगे बलो युझा आगे फिर कि मुझा बल्गा युझा बल्गा अवद बल्गा वी खिरू विजल कर दो एक अपैज़ बाकी एक जोड़े है अप्रश भी है जाक एक वर्म भी ग्रमावरी है अज बत्व लेज संदानी चोनुगा गजा तुम गगन को नहीं मारोगे आज मैं इनके पूरे खांदान को मारतूंगा नहीं नहीं गगन और वासु हमारे दोस्त के बच्चे हैं हमारे ही बच्चे हैं हमारी दोस्ती के टूटे विदार जोड़ चुके हैं मेरे बेटे दोस्ती आपने की है, हमने नहीं हमारी राजकती पर इन भीक मंगों को राज नहीं करने दूँगा नहीं कर जा तुम्हारे वासुने मेरी पेड़ी पर कच्छा मेरी बात, अब तो दुष्वनी फूल जा पकड़ ले दोस्ती का हाथ, आप तो ही खो जाए मेरे भाई गागान इप तो बड़ी देरो गई पच्छाव आप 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 तुम्हारा दूला या जाली, उनके आने से पहले तुम्हारी शादी वासु से नहीं मुझ से आप झाप आप दो जख नुट अग। दूजाई दो गषभा दो दूाँछ ी उए यची लग। दूए मौ दूजाई दूाँ दजाँ दूए म दूए प्रस्ट ओर प्रस्ट दो यपिशत भी लोग भापशन बटाउ कर फे हमाएं कर दो को शैक नार अजयर कर दो कर दो कर दोmesi कर फें हां कर दिक को ど दोर दोर है लिलूओ इलू-ीलू ये हिलू-ीलू क्या है? कि अ करण कर दो कि अ एकट न एक टूब कि अ ऑने एफ मैं टूर जाए टैट इंग एक हुआ एक हुआ एक हुआ एक पाव एक हास खेड़ एक हुआ है ज ilo बई नहीं रोगी में जिदा पहरणजी रजर्च रहे राजेश्वर अд accumulation हम दोनों सबसे बड़े तुश्मन है नफरत की सादा अगंगijn अपनों ठीक है भीडी आज हम तुन को बताएंगे हम दुश्मनों की दोस्ती जल बरे साथ नहीं, नहीं जो गिमें जलि बरे साथ आच होगता रुरतायंगे हमद सुना की दुस्ती बाह या मने खड़ती क्ता है बाह याँ कि वाँ एम भाँ मुटनाений वाँ कि बाँ मुटना यॉ कि अबाँ यहाँ कि ऊपाँ बपाँ बपाँ बड़ हम खह इनकाँ बड़े हम झाँ हुआ है है ए भीरू है भी आरे कहा है तू मेरी के उपर इने पास गर्देनों पे सवार हो दुस्मनों की ए चिनिया आस्तीन के साथ अले बाहर निकाल मेरे यार को बहुत सो मुझे दूर रखा मैंने विशाल की हत्या की आज अगर हमारे बच्चों को जरा भी छुआ ना तो हड्दियों का पंजर डिकलेगा यहां से अरे भीरू अरे भीरू ते खून बेरा है बिकूफ तेरे यार का खून है राजू जो बहते बहते भी गाएगा इमली का भूटा बेर का पेर इमली खाती बीटे बेर कि अब दो कि अधिए फिर आज लेए इस ते नहीं है अधिए यार कि यार अभी नहीं करना वह तो प्रुब्रव कराद देए यह नहीं करना यह तुझे भी दोस्ती कष्ब देए अ विरू तो नहीं चोड़ना एक दूसरे ने एक दूसरे का हाथ भी नहीं चोड़ना भी जाता हूं वास बहलाकर तेरी गोजिमी नालता हूं आव पीरू तेरे देखते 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 तुनियां को लेकर आथा हूं। और तुनियां को त् il are कत बमिला कर पठना और उसे तेरे सामने मारूं। युए तो फिकह मत कर। आ यु तू रुका रहे मैं भी आया मैं भी आया। कर देंगा, कर देखेंगा? कर देखेंगा! लोगा कर दो डुटसाइच ability लोगा कि इल से, ररुट अ फो कर दो आरुट taking टॉक बिजनिस हमारे आत्मियोंने आपको शुट नहीं क्या क्योंकि हमें आपका दस्तकत चाहिए माइकल थापा हम तुम्हारे सब पर साइन करने को तयार हैं लेकिन हमारी दो शर्ते हैं शर्त पताईए और यहां दस्तकत किजिए चोड़ दो इसे आपने हमें गर्द दिया हमने आपको चुनिया दिया लाइस को मैं करताव आपा आप शुल्ट प्रक्राइश्वल जी राजेश्वर जी हमारी दोस्ती का खून करने वाले आज हमें तुन्हारा खून चाहिए तुन्हारा खून आज हमें तुन्हारा खून पूसरा खून तुन्हारा खून तुन्हारा खून गुदागा खुदा डी चुदा अजाल सुन्हार खून मैं इसे नहीं मनूगा एक दोस्त के खुन का हिसाब तुछ से लेकर रहूंगा तुझे उसके ख़दमों सब्सक्राइजाओंगा बिरूट आज कुट्छे को लाया हो तेरे ख़दमों में तुझे नहीं जोगा ईसे जाने नहीं दूगा तुझे कुट्छード है बिरूट अलकुछी कांसे बिरूट मेरे साथ बरी साध के लगाव होई है जजजश्ष्वार एंग! एंगा प्रेश्ट! बाष्ट! बाबा! बूल ना जाना रखना या तू मेरे मरने के बाद मेरे चिता अपे रख देना थोड़े इन्ली थोड़े वे बाबा! अगर प्रेम कांथ इन्सा करती है तो इन्सा का विनाश भी शिर्फ प्रेम ही कर सकता है। और फिर पैलती है प्यार की रोश्नी आलने ते जार काई जातू इलूँ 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 आलनाप्य आलनाप्य इलूँ आलनाप्य झाले की रीजा